Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 20 जुलाई 2024 के तीन प्रमुख समाचार और उन पर आधारित पांच प्रश्नों को देखेंगे, जिसमें से पहला समाचार है माइक्रोसॉफ्ट का विंडो आउटेज क्यों हुआ था, कैसे हुआ था, किस कारण हुआ था। तो देखा जाए तो ये एक दोषपूर्ण सॉफ्टवेयर अपडेट था। एक सॉफ्टवेयर अपडेट उसको कहते हैं, साइबर सिक्योरिटी फर्म द्वारा किया गया था जो साइबर सुरक्षा के लिए करता है, और उसके कारण पूरी दुनिया में एक तरह से देखा जाए तो व्यवस्था ठप ही जैसी हो गई थी, जो कुछ उस विंडो के साथ जुड़ा हुआ था। ठीक है, दूसरा है जो समाचार हम जिस पे चर्चा करेंगे वो ये है कि भील प्रदेश की मांग आ, कल जो है 19 जुलाई को राजस्थान के राजसमंद ज़िले में एक मानगढ़ स्थल है धर्म, वो वहाँ पे हजारों की संख्या में भील आदिवासी जुटे थे और उन लोगों ने एक नए भील प्रदेश की मांग की है जो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के कुछ उन कुल मिला के उनचास जिलों को जोड़कर एक बनाने की मांग की जा रही है। ठीक है, तो इसको समझने की कोशिश करेंगे। तीसरा समाचार है कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संविधान के अनुच्छेद 361 के तहत जो राष्ट्रपति और राज्यपाल को जो उन्मुक्तियां मिली हुई हैं, जो छूट मिली हुई है उन्हें गिरफ्तारी आदि से, उसको देखने की या उस पर जांच करने पर याचिका को उसने स्वीकृत कर लिया है। चीफ जस्टिस की याचिका पीठ ने इसे स्वीकार कर लिया है। और यह मामला मई में ही आया था, दो मई का मामला था। एक महिला ने पश्चिम बंगाल के गवर्नर पे छेड़छाड़ का या कह सकते हो कि इसी तरह का आरोप लगाया था, लेकिन राज्यपाल को चूंकि 361 के तहत छूट मिली हुई है तो उसको लेकर यह याचिका सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई है। आइए पहले देखते हैं विंडो आउटेज कैसे एक दोषपूर्ण सॉफ्टवेयर अपडेट ने दुनिया भर के व्यवसायों को प्रभावित किया। देखिए, ऐसे ही ज़्यादातर जिनका विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम था उनके और साथ ही में उस सिस्टम के साथ एक और सिस्टम था, सभी का नहीं लेकिन जिनका उस सिस्टम के साथ एक और सिस्टम था उनमें इस तरह की चीज़ें देखी गई है और इसके प्रभाव का काफ़ी बड़ा प्रभाव हमारे यहाँ पे जो है एयरलाइन इंडस्ट्री पे पड़ा है। कुछ एक आध नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल या बैंकिंग सिस्टम पे भी हल्का फुल्का पड़ा है, लेकिन एयरलाइन इंडस्ट्री पे अच्छा खासा इसका प्रभाव पड़ा है। दुनिया के अनेक देशों में या अन्य देशों में तो बैंकिंग सेक्टर, स्टॉक एक्सचेंज और एयर परिवहन पे तो बहुत ज़्यादा ही पड़ा है। तो इसको समझने की कोशिश करते हैं। आइए ज़रा देखते हैं, परिचय को देखें। तो वैश्विक स्तर पे जो माइक्रोसॉफ्ट आउटेज हुआ था, इसने 19 जुलाई को मानव जीवन के महत्वपूर्ण पहलुओं, उड़ानों, बैंकिंग, मीडिया पर रोक लगा दी थी। और ये हुआ क्यों था? क्योंकि एक साइबर सुरक्षा फर्म है अमेरिका की, क्राउड स्ट्राइक, काफ़ी नामी गिरामी फर्म है। इसका एक अपडेट दिया गया था माइक्रोसॉफ्ट विंडो पीसी को लेकर, और जिसके कारण माइक्रोसॉफ्ट विंडो, जिसमें माइक्रोसॉफ्ट विंडो, विंडो पीसी जो है इस अपडेट के बाद उस वो क्या कर गया था, ऑफलाइन हो गया था या बंद हो गया था, जिसके कारण पूरे दुनिया में जो है आउटेज की समस्या दिखाई दी थी। तो देखा गया है कि ये था माइक्रोसॉफ्ट विंडो का आउटेज, लेकिन इसके पीछे जो कारण था अब वो था कि सुरक्षा फर्म, साइबर सुरक्षा फर्म क्राउड स्ट्राइक का एक सॉफ्टवेयर है फाल्कन के नाम से, काफ़ी मशहूर सॉफ्टवेयर है, काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है। उसका एक अपडेट दोषपूर्ण हो जाने के कारण विंडो जो है माइक्रोसॉफ्ट की जो विंडो क्लाउड सर्विस है एज्योर, वो नॉन फंक्शनल हो गया था, जिसके कारण ये सारी समस्याएं हुई थी। तो आइए ज़रा सा इसमें समझें कि कारण क्या था। तो देखिए, माइक्रोसॉफ्ट ने कहा कि व्यवधान का प्रारंभिक कारण, यानी जो प्रिलिमिनरी कारण दिखा गया कि उसका Azure back end back end workload, यानी जो उसका क्लाउड सिस्टम है एज्योर क्लाउड कंप्यूटिंग सिस्टम, जिसके आ, जिसके जरिए हम लोग अपना माइक्रोसॉफ्ट का 365 और बाकी सारे ऐप यूज करते हैं विंडोज़ के, वो काम करना या उसके कॉन्फ़िगरेशन में परिवर्तन दिखाई दे गया था और जिसके सहित कनेक्टिविटी विफलताएं शुरू हो गई थी। इसमें कनेक्शनों पर निर्भर माइक्रोसॉफ्ट 365 की जो ऐप है वो सेवाएं प्रभावित हो गई थी। और जब और इसने डिटेल किया तो ये पता चला कि समस्या का जो मूल कारण है वो विंडो सिस्टम के लिए जो कई माइक्रोसॉफ्ट विंडो सिस्टम के साथ कई सारे जो लोग, यानी खासतौर से जो कॉरपोरेशन है, बड़े बड़े कॉरपोरेशन हैं, वह एक साइबर सुरक्षा फर्म के क्राउड स्ट्राइक नाम का एक सॉफ्टवेयर अपडेट, मतलब वो लगाते हैं, एक सॉफ्टवेयर सिस्टम लगाए थे, उसमें क्राउड स्ट्राइक द्वारा अपडेट किया गया था, जिसके कारण ये सिस्टम ही खराब हो गया था। और इसका जो ये क्राउड स्ट्राइक का मुख्य सॉफ्टवेयर उत्पादों में से क्या था, एक नाम है इसका फाल्कन। यही विशिष्ट था, यही मेन जो है दोषपूर्ण हो गया था। इसी फाल्कन का अपडेट दोषपूर्ण हो जाने के कारण माइक्रोसॉफ्ट का विंडो खराब हो गया था और वैश्विक स्तर पे खराब हो गया था। अब यहाँ पे प्रश्न है कि दुनिया भर की चूंकि प्रमुख कंपनियां, ये हुआ कैसे? देखिए, होता ये है कि एक सॉफ्टवेयर है, एक विंडो साइबर सिक्योरिटी सिस्टम का एक सॉफ्टवेयर है जो विंडोज़ को सुरक्षा देता है, उसमें कोई अपडेट खराबी आई और वैश्विक स्तर पर विंडोज़ आउट का आउटेज आउटेज देखा गया। इसके पीछे वजह यह थी कि विंडोज़ बहुत सारे लोग यूज करते हैं, पूरी दुनिया भर में यूज की जाती है, बड़े पैमाने पर यूज किया जाता है। और जो बड़े पैमाने पे कारपोरेशन है, या आप कह सकते हो कि फॉर्चून 500 की बहुत सारी कंपनियां विंडोज़ के साथ अपने साइबर सिक्योरिटी के लिए इसी फाल्कन सॉफ्टवेयर पर इस, जो है आधारित हैं। तो ऐसे में एक ये दोष होना होने के कारण विंडोज़ प्रभावित हो गया और ये बहुत बड़े पैमाने पर, यानी जिन जिन लोगों ने विंडोज़, ज़्यादातर लोगों ने जिन्होंने यूज किया था उनके साथ फाल्कन जिनके साथ था कारपोरेट वाले, इसीलिए कारपोरेट वाले फले। हमारे आपके जैसे जो नॉर्मल लोग विंडोज़ यूज कर रहे हैं वो इनका इस फाल्कन को वही नहीं कर पाएंगे। हमारे यहाँ तो नॉर्मल साइबर से काम चल जाता है, अरे सॉफ्टवेयर से, एंटीवायरस से काम चल जाता है, तो इसलिए हमारे यहाँ आप, हमारे आप लोगों को दिक्कत नहीं आई। वो लोगों को दिक्कत आई जिन लोगों ने विंडो सिस्टम के साथ फाल्कन सॉफ्टवेयर भी ले रखा था। तो ज़रा सा फाल्कन सॉफ्टवेयर देख लेते हैं क्या है, क्यों इसके बारे में है। तो देखिए, फाल्कन को end point detection and response software कहा जाता है। यानी कि ये जिस विंडो यानी जिस कंप्यूटर से जुड़ा रहता है उस कंप्यूटर के बारे में सारी सूचनाएं शुरू से लेकर अंत तक जो कुछ भी होता है उसको स्कैन करने की, उसकी उस कंप्यूटर की सारी गतिविधि, यहाँ तक कि इंटरनेट से क्या भेजा जा रहा है, क्या आप आया आ रहा है, ताकि किसी भी तरह का मालवेयर न आ सके उस सिस्टम को, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए फाल्कन के पास स्पेशल प्रिविलेज यानी प्रिविलेज जो है उसका विंडोज़ के साथ उसका कनेक्शन होता है, एकीकरण होता है। यानी फाल्कन विंडोज़ के साथ देखा जाए तो इस एन टू आर के तहत यानी end end point detection and response system के तहत वो पूरे विंडोज से डायरेक्टली जुड़ा होता है, यानी इंटीग्रेटेड होता है। ऐसे में जब इस फाल्कन में समस्या आ गई, जुड़ा क्यों होता है? क्योंकि इसे पूरे कार्रवाई को उस कंप्यूटर से जुड़े हुए हर तरह की कार्रवाई पर निगरानी रहता रखना पड़ता है और उसे बचाना पड़ता है। और ऐसे में जब इस सुरच इस फाल्कन में दिक्कत आ गई तो इससे जुड़े हुए जितने भी विंडोज़ थे उन सब में दिक्कत आने लगी और उनके जो एज्योर क्लाउडिंग सिस्टम है उसमें दिक्कत आने लगी। और देखिए, दुनिया भर के सभी प्रमुख व्यवसाय जिसमें फॉर्चून 500 कंपनियां भी है, इसी फाल्कन सेवा का उपयोग करती हैं। तो ये संयोग हो गया कि वो फाल्कन सेवा का उपयोग कर रही हैं और विंडो कर रही हैं। तो जिन विंडो के साथ ये फाल्कन ये फाल्कन सेवाएं चल रही थी, इनके दोषपूर्ण होने के कारण विंडो ही उसमें काम करना वही नीली स्क्रीन के साथ दिखाने लगा, जिसको इरिटेटिंग हम बोलते हैं, और उसके कारण सारी सेवाएं प्रभावित हुई थी। भारत के संदर्भ में देखा जाए कि भारत में जो है कौन से क्षेत्र इस व्यवधान से सबसे अधिक प्रभावित हुए थे, तो सबसे ज़्यादा असर विमानन क्षेत्र पर पड़ा था। सैकड़ों बिना विमान विलंबित हुई थी और भी सारी चीज़ें हुई थी। रिजर्व बैंक कहना है कि कम से कम 10 बैंक या एन और N N non banking financial company में थोड़ी बहुत दिक्कत आई थी, जिन्हें हल कर लिया गया था या अभी हल किया जा रहा है। जहां तक वित्तीय क्षेत्र की बात है तो व्यवधानों से अछूता रहा हमारा फाइनेंशियल सेक्टर, अछूता ही रहा है। और हमारी चूंकि बैंकों द्वारा जो क्लाउड प्रणालियां उपयोग की जाती है वो विंडो का अज्योर नहीं किया जाता है, अन्य किसी अगर क्लाउड प्रणाली अगर उपयोग किया जाता बैंकिंग सिस्टम द्वारा माइक्रोसॉफ्ट के एज्योर, तो निश्चित रूप से वो भी प्रभावित हो जाता। और देखा जाए तो जैसे लंदन स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज दिक्कत हुआ था, भारत का बीएसई को कोई दिक्कत नहीं, तो हमारे यहाँ वित्तीय तंत्र में वही ज़्यादातर जो प्रभावित हुई थी वो हवाई जो सेवाएं देने वाली कंपनियां होती हैं, उन्होंने जो उन्होंने विंडो और फाल्कन ले रखा था, उस साथ के साथ जुड़ने से वो समस्याएं दिखाई दी थी। भारत सरकार ने इस आउटेज पर क्या प्रतिक्रिया दी? तो जो हमारे यहाँ जो आईटी मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव ने कहा कि वो माइक्रोसॉफ्ट के संपर्क में हैं और इसमें काम कर रहे हैं कि कैसे इस चीज़ों को प्रभावी संस्थाओं को दूर किया जाए। और भारत की नोडल साइबर एजेंसी भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया सर्टिन है, यह भी जो हमारे यहाँ क्रिटिकल क्षेत्र हैं जैसे बैंकिंग है, हेल्थ है, उन सब के साथ जुड़े हुए थे कि ऐसे में कैसे बचाया जा सके और उनको रोका जा सके। हालांकि ये ज़्यादातर क्षेत्र हमारे अछूते इसलिए रहे क्योंकि हम उस तरह की सर्विसेज यहाँ पे नहीं ले रहे थे। जहाँ तक एनआईसी की बात है, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र है, तो वो पूरी तरह से प्रवाहित प्रभावित नहीं हुआ था। तो यानी कि वो क्षेत्र, वो लोग प्रभावित हुए थे, वो सेक्टर प्रभावित हुआ था जो माइक्रोसॉफ्ट की सर्विसेज तो ले रही है, लेकिन साथ ही साथ उसमें फाल्कन की भी सर्विसेज सिक्योरिटी के रूप में ले रही है, वो इससे प्रभावित हुई है और इससे बहुत नुकसान हुआ है। और इसने एक सीख भी दी है कि आपको जो क्रिटिकल सेक्टर हैं, जो क्रिटिकल डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनको लेके और ज़्यादा अपना सिस्टम मजबूत करना पड़ेगा और अपना खुद का डेटा रिस्पांस और क्लाउडिंग सिस्टम करना पड़ेगा, ताकि इस तरह की चीज़ों से, जैसे हमारा एनआईसी कैसे बच गया, क्योंकि एनआईसी अपना विकल्प पहले से ही तलाशना शुरू कर दिया था और जो उस पर आश्रित थे, हालांकि परिवहन, एयर परिवहन भी क्रिटिकल में है, लेकिन इससे सीख मिलती है, माइक्रोसॉफ्ट को भी सीख मिली होगी, फाल्कन को भी सीख मिली होगी और भी लोगों को सीख मिली होगी कि कैसे विकल्प के रूप में रखा जा सके कि अगर इस तरह की सेवाएं दिक्कत करें तो उससे बचा जा सके। ठीक है, क्योंकि आगे आने वाले समय में इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। अभी मान लिया सॉफ्टवेयर दोषपूर्ण सॉफ्टवेयर अपडेट था, हो सकता है हैकिंग, पहले लोगों को लगा कि नहीं इस पर आप, आप जो है साइबर सिक्योरिटी अटैक है, लेकिन साइबर सिक्योरिटी अटैक नहीं था। साइबर सिक्योरिटी को सुरक्षित रखने के लिए जो सॉफ्टवेयर दिया गया था उस वही माल फंक्शन कर रहा था, या उसके लिए जो अपडेट दिया गया था जिसके कारण माल फंक्शन की शिकायत देखी गई थी। दूसरा मुद्दा है जिस पे हम चर्चा करेंगे या देखने की कोशिश करेंगे, वह है भील प्रदेश की मांग। अभी कल ही मानगढ़ पड़ता है जगह, बांसवाड़ा में जो है गुजरात और राजस्थान, राजस्थान में पड़ता है और गुजरात के बॉर्डर पे है। वहाँ पे हजारों की संख्या में भील आदिवासी इकट्ठा हुए थे और ये चार ज़िलों के, चार राज्यों के आदिवासी थे और वो चार, वो चार राज्य में गुजरात, राजस्थान है, गुजरात है, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र है और मध्य प्रदेश। इन चार राज्यों के हजारों आदिवासी इकट्ठा हुए थे और वो लोग इकट्ठा होने के साथ साथ ये भी मांग कर रहे हैं कि एक भील प्रदेश, अलग भील बहुसंख्यक जो क्षेत्र हैं, कुल उनचालीस फोर्टी नाइन जिलों की बात कर रहे हैं, उनको मिलाकर एक भील प्रदेश बनाया जाए। तो आइए ज़रा देखते हैं कि भील प्रदेश की मांग क्या हो रही है, चर्चा में क्यों है। तो देखिए, राजस्थान का बांसवाड़ा जिले में आदिवासियों के प्रमुख तीर्थ स्थल मानगढ़ धाम, ये फेमस है, ये जुड़ा हुआ है मानगढ़ नरसंहार से। ये इसको आदिवासी जाली जलियांवाला बाग भी कहते हैं, क्योंकि जलियांवाला में तो लगभग हज़ार की संख्या में ब्रिटिश ब्रिटिशों द्वारा आम लोगों की मौत हुई थी। यहाँ पे आदिवासियों में 1500 से ज़्यादा हुई थी। और हम जलियांवाला बाग को तो जानते हैं, इस मानगढ़ नरसंहार को नहीं जानते हैं। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं इतिहास में, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो किस चीज़ों को हम जानते हैं और कई सारी चीज़ों को हम नहीं जानते हैं, जबकि वो उससे भी बड़ी घटना हुई थी और जलियांवाला बाग के छः साल पहले ही हुई थी। ठीक है, वो अलग मुद्दा है, उसमें हम अलग बात करेंगे कभी। आइए देखते हैं कि ये मानगढ़ धाम में 19 जुलाई को चार राज्यों के उनचास जिलों को मिलाकर भील प्रदेश बनाने की मांग जोरों से उठी थी। और ये जो चार राज्य हैं ये राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों को मिलाकर एक आदिवासी के राज्य पर विचार कर जा किया जा रहा है और ये पहले से ही हो रही है। यहाँ तक कि ये भील लोग, भील नेता कहते हैं कि ये मांग तो आज़ादी के पहले 1913 से ही की जा रही है। ठीक है, आइए ज़रा देखते हैं इसको लेकर जो राजस्थान के आदिवासी मंत्री हैं उनका कहना है भाई कि मांग करना लोकतंत्र में सबका अधिकार है, शांतिपूर्ण तरीके से मांग कर रहे हैं। और ये भी सही है कि छोटे राज्य विकास के लिए वाहक भी होते हैं, ये भी एक बहुत तो नहीं लेकिन हाँ ये भी मानता है कि छोटे राज्य पर लोग ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं। ऐसे में किसी राज्य की मांग करना कोई बुराई नहीं है, लेकिन इनका कहना है कि जात के आधार पे या किसी समुदाय के आधार पर अगर जाति राज्य की मांग की जाएगी तो फिर ये अनएंडलेस यात्रा, क्योंकि भारत में हजारों जातियां रहती हैं और फिर वो अपने अपने आधार पे राज्यों की मांग करने लगेंगी। अभी भाषा के आधार पे तो मामला ठंडा हुआ ही नहीं है, अगर जाति के आधार पे भी अगर भील प्रदेश, भील क्या है, एक जनजाति है, है तो वो बहुत सारी जनजातियां, उसमें से एक जनजाति है, ठीक है कि भारत की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है, लेकिन इनका भी कहना सही है कि इस तरह से मांग करके जो भारत की एकता और सामाजिक समरसता है उसको चोट पहुंचेगी। देखते हैं कि भील प्रदेश की अवधारणा क्या है या किस बात पे बात किया जा रहा है। तो पश्चिम भारत में एक, मतलब आज़ादी के बाद पश्चिम भारत में एक अलग आदिवासी राज्य की मांग पहले भारतीय ट्राइबल पार्टी बीटीबी बनी थी गुजरात की 2017 में, इसने किया था। और इसके बाद तो अब और इसका बंटवारा भी हो गया है, अब एक बीएपी बनी है भील और बाप नाम से, उसके सांसद भी जीते गए हैं, उन्होंने भी मांग किया है। और ये भील समुदाय मांग कर रहा है कि चार राज्यों में उनचास जिले, 49 जिलों को बनाकर भील प्रदेश बनाया जाए। अगर इन जिलों में देखें कि इन राज्यों के कौन-कौन से जिले शामिल हैं, तो राजस्थान में बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, उदयपुर, झालावाड़, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, यह है, पढ़ लीजिएगा, आपके पीडीएफ में मिल जाएगा। इसी तरह से गुजरात में अरवल्ली, महिसागर, दाहोद, पंचमहल, सूरत, बड़ोदरा, तापी, नवसारी, छोटा उदयपुर, नर्मदा, साबरकंठा, बनासकांठा, भरूच, मध्य प्रदेश में इंदौर, गुना, शिवपुरी, मंदसौर, नीमच, यानी वो एक पूरा इलाका ही है जहाँ पे भील बहुसंख्यक में रहते हैं। यहाँ तक कि महाराष्ट्र में नासिक, ठाणे, जलगांव, धुले, पालघर, नंदुरबार और बलसाड़ शामिल है। तो इन इन कुल उनचास जिलों को मांग कर रहे हैं कि चार जिलों को मिला, चार राज्यों के इन उनचास जिलों को मिलाकर एक भील प्रदेश बनाया जा सके। और ये भील प्रदेश की मांग अभी देखा जाए तो अभी तो की ही जा रही है, लेकिन ये लोग कह रहे हैं, जो मांग कर रहे हैं लोग कह रहे हैं कि भील समाज सुधारक और आध्यात्मिक नेता गोविंद गुरु, गोविंद गिरी नाम था इनको, गोविंद गुरु, इन्होंने पहली बार 1913 में ये मांग की थी कि आदिवासियों के लिए एक अलग राज्य बनना चाहिए। और ये मांग इनके द्वारा ये बताया, आदिवासियों के नेताओं के द्वारा बताया गया है कि ये मांग जो की गई थी वो मानगढ़ नरसंहार के बाद हुआ था, जिसे कभी-कभी आदिवासी जलियांवाला भी कहा जाता है। ये मानगढ़ नरसंहार 17 नवंबर 1913 को हुआ था, क्योंकि ये राजस्थान गुजरात सीमा के पास मानगढ़ की पहाड़ियों पर ब्रिटिश सेना द्वारा जो हमला किया गया था, 1500 आदिवासियों, भील आदिवासियों को मारा गया था। इसमें महिलाएं थे, बच्चे थे, पुरुष थे। यहाँ तक कि एक कहानी है कि एक बच्चे, एक माँ को गोली लगी थी और उसका बच्चा उससे दूध पी रहा था। तो इस तरह की बहुत ही विभत्स घटना है। और ये देखिए 13 में हुआ था जलियांवाला बाग, तो 19 में हुआ था, 1919 में। लेकिन इस 6 साल पहले हुई घटना को हम उस तरह से नहीं जानते हैं जिस तरह से हम जलियांवाला को कहते हैं, जबकि उससे ज़्यादा यहाँ पे लोगों की मौत हुई थी। ठीक है, तो कहीं नहीं कहीं इतिहास के कई सारे पहलू हमारे यहाँ दबे पड़े हैं। उस चीज़ों को क्यों नहीं उभारा गया, क्या नहीं उभारा गया, कैसे क्यों नहीं उभरा, जानबूझ के या अनजाने में, ये बहुत सारी पहलू है। लेकिन खैर इसमें देखते हैं कि इन्हीं मानगढ़ नरसंहार के बाद गोविंद गुरु ने 1913 में पहली बार इसकी मांग की थी। और आदिवासी अलग राज्य क्यों चाहते हैं, अगर जैसे उनकी मांग जो उन नेताओं द्वारा कही गई कि वो अलग राज्य क्यों मांग मांग कर रहे हैं, तो उसके पीछे जो उनका वजह है कि जैसे पहले क्या था कि गुजरात, मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश का वो इलाका, गुजरात और राजस्थान, ये एक ही था, मतलब वो पूरा एक क्षेत्र एक ही था। अब राज, राज्य एक था ऐसा नहीं है, लेकिन जो आप कह सकते हो कि आदिवासी बहुल जो क्षेत्र है वो एक ही एक टेरिटोरी में थी जिसमें उनका अच्छा खासा वर्चस्व था। फिर इनका कहना है कि पहले राजस्थान में डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर क्षेत्र और गुजरात, मध्य प्रदेश आदि एक ही इकाई का हिस्सा थे, लेकिन आज़ादी के बाद आदिवासी बहुल क्षेत्रों को राजनीतिक दलों ने विभाजित कर दिया, ऐसा उनके नेताओं का मानना है, जिसके कारण आदिवासी संगठित और एकजुट न हो सके।
2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान की आबादी में आदिवासी लगभग 14% हैं और ये मुख्य रूप से बागड़ क्षेत्र, जहाँ पे प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और उदयपुर जिले के कुछ हिस्से में स्थित हैं। और इनका कहना है कि पहले, आज़ादी के पहले हम एक एक ऐसे क्षेत्र में जिसमें हमारा अस्तित्व था, हमारा पहचान थी, लेकिन हमको ऐसे चार राज्यों में बांट दिया गया जहाँ पे अब हम उतनी पहुँच, हमारी उतनी पहचान या उतनी संख्या नहीं रह गई कि हम अपनी बात कर सकें। और इनका कहना है कि केंद्र सरकारों द्वारा पिछले कुछ सालों में बहुत कुछ किया गया, बहुत सारा नीतियाँ लाई गई, कानून लाया गया, लाभ योजनाएं लाई गई, लेकिन या तो उनका क्रियान्वयन धीमी गति से हुआ या तो कुछ हुआ भी नहीं। उदाहरण भी बताते हैं कि शासन ने, मतलब अगर शासन व्यवस्था को विकेंद्रित करने के लिए और उसको ग्रास रूट लेवल पर ले जाने के लिए पंचायत राज अधिनियम आया था और उसमें से भी उसे और बेहतर तरीके से आदिवासी क्षेत्रों में पहुंचाने के लेकर एक कानून बना था 1996 में, पंचायतों के प्रावधान अनुसूचित क्षेत्रों तक विस्तार अधिनियम 1996, जिसे पेसा एक्ट कहते हैं। ठीक है, पेसा एक्ट बना था 1996 में। राजस्थान में इसे अपनाया गया 1999 में, इसे कानून बनाया और इसे 2011 में इसको लेकर नियम बनाए, यानी कि छियानवे का मामला 2011 ने 15 साल बाद नियम बना। आज है 24। नेताओं का कहना है कि 24 साल के बाद, 24 मतलब 24 और छियानवे, यानी कि 28-30 साल के बाद भी राजस्थान के कई आदिवासी गांवों में वहाँ पे लोगों को नहीं पता है कि पेसा एक्ट क्या है, उसकी शक्तियाँ क्या है, यहाँ तक कि मंत्री विधायकों को भी नहीं पता है। ऐसे में इनका कहना है कि अगर अपना एक अलग प्रदेश होगा तो हम अपने आदिवासी जो हमारी पहचान है उसको भी बनाए रख सकते हैं और उसको लेकर माँ उसके अपने विकास के लिए भी हम नीतियाँ बना सकते हैं। ये तो इनकी ठीक है, लेकिन जैसा उनका मंत्री का कहा कि उनका भी है कि जाति के आधार पे अगर राज्य बनेंगे तो ये कहीं ना कहीं एक एंडलेस यात्रा शुरू हो जाएगी जो भारत की एकता और अखंडता के लिए नुकसानदायक है। लेकिन हर किसी को मांग करने का अधिकार है, देश की सीमा अखंडता का कोई उल्लंघन नहीं है। अगर अलग राज्य की मांग की जा रही है तो बिल्कुल कर सकते हैं, जब तक कि वो हिंसक न रहे। लोकतांत्रिक तरीके से हर व्यक्ति को अलग राज्य बनाने की मांग करने का अधिकार है। अलग देश नहीं, अलग देश का अधिकार नहीं है लोकतंत्र के तहत, ये मत भूलिएगा। और लेकिन अलग राज्य शांतिपूर्ण तरीके से आप मांग कर सकते हैं, हिंसक तरीके से वो भी नहीं है। शांतिपूर्ण तरीके से आप अलग राज्य की मांग कर सकते हैं, लेकिन अलग देश की मांग नहीं करेंगे और हिंसक तरीके से अलग राज्य की भी मांग नहीं करेंगे। हालांकि ये भी बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि फिर ये और भी लोग मांग करेंगे तो कहीं ना कहीं एकता, लेकिन कानूनी दृष्टि से, संवैधानिक दृष्टि से ये सही है कि लोग अपना मांग कर सकते हैं। तीसरा मुद्दा है जिस पे हम चर्चा करेंगे, जिसे देखेंगे, वो ये है कि अनुच्छेद 361 के तहत राज्यपाल राज्यपालों को, और इसी के तहत राष्ट्रपति को भी जो छूट मिली हुई है उसको जांच करने के लिए सुप्रीम कोर्ट तैयार हो गया है। ठीक है, ऐसा नहीं कि यह मामला पहले नहीं आया था, लेकिन पहले कुछ दूसरे मुद्दों को लेकर आया था, यहाँ पे दूसरा मुद्दा है उसको लेकर आया है। चलिए देखते हैं क्या है मामला। देखिए, सुप्रीम कोर्ट द्वारा राष्ट्रपति और राज्यपालों को दी गई आपराधिक कार्रवाई से छूट की संवैधानिक वैधता का परीक्षण सुप्रीम कोर्ट द्वारा किया जाएगा। मामला 19 जुलाई को आया था। सुप्रीम कोर्ट ने कोलकाता राजभवन की एक पूर्व महिला कर्मचारी की याचिका पर विचार करने के लिए तैयार हो गए हैं, जिसमें कहा गया है, याचिका क्या कही गई है कि संवैधानिक प्रावधान यानी अनुच्छेद 361 ने पुलिस को बंगाल के राज्यपाल के खिलाफ यौन उत्पीड़न के उसके आरोप की जांच करने से रोक दिया गया है। ऐसे में इसमें 361 को ही संवैधानिकता और उसको लेकर कि ये उसके मूल अधिकारों से उल्लंघन है और इसको जांच करना चाहिए, इसकी बात की जा रही है। अगर हम मामले को देखें तो देखिए, मामले को देखें तो इस याचिका में भारतीय संविधान के अनुच्छेद 361 के तहत राज्य के राज्यपाल को दी गई छूट को चुनौती दी गई है और कई निर्देश और जांच की मांग की गई है। इसके जो अधिवक्ता हैं, वरिष्ठ अधिवक्ता श्याम दीवान, उनका कहना है कि जांच आवश्यक है, यानी राज्यपाल पर अगर कोई शिकायत है तो उस पर जांच आवश्यक है और ये राज्यपाल के पद छोड़ने तक इसे स्थगित नहीं किया जा सकता है, क्योंकि अनुच्छेद दो तीन सौ इकसठ का खंड दो प्रतिरक्षा जांच से को नहीं रोकनी चाहिए, खासकर ऐसी जांच की समय संवेदनशील होता है। यानी यौन उत्पीड़न का मामला है, समय के बाद उसमें आप क्या जांच करेंगे, तो इसलिए इनका कहना है कि इस तरह की बात जो उनको छूट मिली है गिरफ्तारी से, न्यायिक कार्रवाई से, उसमें पुलिस जांच से रोक नहीं लगानी चाहिए, इसको लेकर इसमें मांग की गई है। जरा सा देखते हैं कि जिस अनुच्छेद को लेकर कहा गया है वो अनुच्छेद क्या है संविधान का। तो देखिए, संविधान का अनुच्छेद 361 भारत के राष्ट्रपति और राज्यों के राज्यपाल को उनके कार्यकाल के दौरान कानूनी कार्रवाई से छूट देता है। यह छूट अनुच्छेद 361 के तहत दी गई है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि वे अपनी आधिकारिक शक्तियों और कर्तव्यों के प्रयोग और प्रदर्शन के लिए इन कर्तव्यों के दौरान किए गए किसी भी कार्य के लिए किसी भी अदालत के प्रति उत्तरदायी नहीं हों, क्योंकि राष्ट्रपति और राज्यपाल को क्या माना जाता है? राष्ट्रपति संप्रभु पावर है और राज्यपाल राज्य का संप्रभु पावर है। ऐसे में उसे कानून के तहत कई सारे, जैसे अगर उसको दखना कहीं ना कहीं उसके पद का दुरुपयोग, उसके पद का कह सकते हो गरिमा कम करने वाला होगा, और कई सारी चुनौतियां, क्योंकि राष्ट्रपति और राज्यपाल देखा जाए तो कुछ विवेकाधीन शक्तियां प्रयोग राज्यपाल करता है, लेकिन वह भी उसे राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में करना होता है और राष्ट्रपति के पास तो बहुत ही लिमिटेड विवेकाधीन शक्तियां हैं। ऐसे में इन हाईएस्ट संवैधानिक पद को, उनको गरिमा को बनाए रखने के लिए संविधान के तहत यह व्यवस्था की गई थी। लेकिन मतलब इसके प्रावधान देखें, महत्वपूर्ण प्रावधान, तो देखिए आपराधिक कार्रवाई से छूट है, उनके खिलाफ कोई आपराधिक मामला शुरू नहीं किया जा सकता या जारी नहीं रखा जा सकता है।
और किसी भी तरह की अदालत द्वारा कोई गिरफ्तारी या कारावास का आदेश भी राष्ट्रपति या राज्यपाल को पद पर रहते नहीं जारी किया जा सकता। जहां तक सिविल कार्रवाई की बात है, व्यक्तिगत कार्रवाई, सिविल मतलब उनमें केस की, तो उसमें भी दो महीने की सूचना के बाद ही आ, कोई सिविल कार्रवाई नोटिस, दो महीने की नोटिस के बाद ही कोई सिविल कार्रवाई चलाई जा सकती है और गिरफ्तारी आदि के मामले को तो पूरी तरह से इस पे प्रतिबंधित किया गया है। उद्देश्य वही है कि राष्ट्रपति राज्यपाल एक संवैधानिक पद है, हाईएस्ट संवैधानिक पद है, और वह अपने पद पे रहते हुए निर्भीकता से कार्य कर सकें, उन्हें इस तरह के उत्पीड़न का सामना न करना पड़े। ठीक है, लेकिन ये छूट जो मिली है उनको पद पे रहते ही मिली हुई है, पद के रहने के बाद जब वो पद से उतर जाते हैं तो उस उस कार्रवाई के लिए उन पर सब कुछ चल सकता है। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में पहले जो निर्णय आया था, हालांकि सुप्रीम कोर्ट फिर से ये फैसला सुना, इस पर जांच करेगी कि पद पे रहते रहने के दौरान क्या पुलिस जांच भी न करे या करे, उस पर चल रहा है मामला। लेकिन जो अभी इसके पहले तक निर्णय हुए हैं उनको देख लें तो एक 2006 में एक मामला आया था, रामेश्वर प्रसाद बनाम भारत संघ। इसमें ऐतिहासिक फैसले में राज्यपाल को व्यक्तिगत दुर्भावना के आरोप पर भी, अगर वो जानबूझकर भी ऐसा कर रहा है तो भी छूट प्राप्त है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कानून में स्थिति यह है कि राज्यपाल को पूर्ण छूट प्राप्त है। कोर्ट कहता है राज्यपाल अपने पद की शक्तियों और कर्तव्यों के प्रयोग और प्रदर्शन के लिए या उन शक्तियों और कर्तव्यों के प्रयोग और प्रदर्शन में उनके द्वारा किए गए किए जाने वाले किसी भी कार्य के लिए किसी भी न्यायालय के प्रति जवाबदेह नहीं है। ये रामेश्वर प्रसाद वाद में कहा गया था। हालांकि ये मामला उनकी राज्यपाल की आपराधिक शिकायतों के लिए नहीं था, विवेकाधीन शक्तियों के लिए था। ये कहा जा सकता है कि अरे ये तो विवेकाधीन शक्तियों के लिए था, लेकिन आपराधिक मामलों के लेकर भी मामला आया था। ये मामला आया था 2017 में, सुप्रीम कोर्ट में एक मामला गया था उन्नीस सौ बानवे में बाबरी विध्वंस कांड को लेके लाल कृष्ण आडवाणी, उमा भारती, मुरली मनोहर जोशी और कल्याण सिंह, तो उसमें के लिए जांच इनके यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में गया था, मामला गया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने कल्याण सिंह को छोड़कर बाकी सबके खिलाफ आरोप पत्र दाखिल करने के लिए कर दिया था। कल्याण सिंह के लिए मना कर दिया था क्योंकि कल्याण सिंह उस समय राज्य के राज्य राजस्थान राज्य के राज्यपाल थे। सुप्रीम कोर्ट ने उस निर्णय में कहा था कि श्री कल्याण सिंह राजस्थान के राज्यपाल होने के नाते संविधान के अनुच्छेद 361 के तहत तब तक छूट के हकदार हैं जब तक वो राज, राजस्थान या किसी भी राज्यपाल के बने रहेंगे। जैसे ही वो राज्यपाल नहीं रहेंगे सत्र न्यायालय उनके खिलाफ आरोप तय कर सकता है। तो ऐसे में अगर राज्यपाल के ऊपर कोई आरोप लगता है तो इसमें जब या तो है कि भाई आरोप है, चूंकि राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, राष्ट्रपति करते हैं। अगर राष्ट्रपति को लगता है कि आरोप सही है या वो राष्ट्रपति की इच्छा के ऊपर है, केंद्र सरकार के ऊपर इच्छा पे है, अगर राज्यपाल इस्तीफा दे देते हैं तो फिर उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो सकती है। अगर राष्ट्रपति राज्यपाल इस्तीफा नहीं देते हैं तो अगर केंद्र सरकार उनको हटा देती है फिर कार्रवाई शुरू हो सकती है।
या जब पद उनका हट जाएंगे तब कार्रवाई शुरू हो सकती है। संविधान के तहत तो प्रावधान यही है कि जब तक राज्यपाल अपने पद पर रहेंगे तब तक कोई भी कार्रवाई उनके आपराधिक कार्रवाई न न्यायालय में न पुलिस आदि कर सकती है। हालांकि अब ये मामला गया है, देखते हैं इसमें क्या सुनवाई होती है, जो भी होगी वो चीज़ें हम बताएंगे। ठीक है, आइए देखते हैं प्रश्नों को। हाल ही में चर्चा में रहा भारत के संविधान का अनुच्छेद 361 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह राष्ट्रपति को पद पर बने रहने के दौरान अनेक संवैधानिक संरक्षण प्रदान करता है। यह राज्यपाल को अपने पद पर बने रहने के दौरान उन्हें व्यक्तिगत कार्यों से संबंधित किसी भी सिविल कार्रवाई से छूट प्रदान करता है। ठीक है, तो ये दो स्टेटमेंट है, इनके आधार पर चार विकल्प है, आप देख लीजिएगा। दूसरा है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल के कार्यकारी शक्ति से जुड़ा है? अनुच्छेद एक सौ चौवन, अनुच्छेद एक सौ छप्पन, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ, अनुच्छेद एक सौ बहत्तर। तो देख लीजिएगा, इसको आप लोग पढ़ेंगे तो समझ में आ ही जाएगा, इतना तो आप चीज़ें। चर्चा में रहे विंडोज आउटेज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस समस्या का मूल कारण विंडोज सिस्टम के लिए साइबर सुरक्षा फर्म क्राउड स्ट्राइक द्वारा जारी किया गया सॉफ्टवेयर अपडेट था। यह समस्या कंपनी के मुख्य सॉफ्टवेयर उत्पादों में से एक फाल्कन के लिए विशिष्ट थी, जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ गहराई से जुड़ा हुआ है। तो ये सिंपल सा है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। तीसरा है, हाल ही में चर्चा में रहे, तीसरा नहीं बल्कि चौथा प्रश्न है, हाल ही में खबरों में रही भारत की नोडल साइबर एजेंसी भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रक्रिया प्रतिक्रिया टीम या सर्ट इन जिसे बोला जाता है, यह किस मंत्रालय के नियंत्रण में है? गृह मंत्रालय, प्रधानमंत्री कार्यालय, संचार मंत्रालय, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। ठीक है, पांचवा है, चर्चा में रहे मानगढ़ नरसंहार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस नरसंहार को आदिवासी जलियांवाला भी कहा जाता है। इसमें राजस्थान गुजरात सीमा पर मानगढ़ की पहाड़ियों में ब्रिटिश सेना द्वारा 1500 से अधिक भील आदिवासियों को मौत के घाट या मार डाला गया था। तो ये दो स्टेटमेंट हैं, इनके आधार पर चार विकल्प है, केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, चलिए इनको आप सॉल्व करिएगा, इनका जवाब दे सकते हैं। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं। बाकी रिवीजन करते रहिए, तैयारी करते रहिए, एडिशनल चीज़ें पढ़ते रहिए जिसमें ऐसी कुछ चीज़ें हैं अगर आपको लगा उसको आप अपने नोट्स से देख सकते हैं। ठीक है, चलिए बाकी धन्यवाद, नमस्कार।